Hello students, welcome back. Miscellaneous example number 26, last example है, बहुत अच्छे से देखना है। इसके बाद हमारी मिसलेनियस एक्सरसाइज स्टार्ट हो जाएगी, तो इसको बिल्कुल स्किप नहीं करना है। देखो क्या कह रहा है एग्जाम्पल नंबर 26 में, कंसीडर अ फंक्शन एफ 0 से pi by two, zero and pi by two से आर बन रहा है, given f x sine x दिया है, और जी एक और फंक्शन है जहाँ पे जी एक्स दिया है cos x, show that f and g are 1 1 but f plus g is not 1 1। Okay, अब देखो मेरी बात सुनो ध्यान से। फॉर 1 1, जब भी हमें 1 1 की कंडीशन प्रूफ करनी होती है तो हमें दो कंडीशन में से कोई एक लगानी होती है। या तो मैं ऐसा करूं कि sir f x equals to f y हो जाना चाहिए, जिससे मेरा एक्स इक्वल्स टू वाई निकल कर आ जाए, या फिर मैं क्या लगाऊंगा condition, x is not equals to y होना चाहिए ताकि आपका एफ एक्स जो है वो भी not equals to f y. इनमें से कोई एक कंडीशन लगा दो और तो आप उसको फॉर 1 1 प्रूफ कर लोगे। क्लियर हुआ? हाँ सर। तो मैं फर्स्ट कंडीशन सॉल्व कर रहा हूँ for function f, f function की बात कर लेते हैं। ठीक है सर, क्या दे रखा है ये? सर ये 0 से पाई बाय टू दिया है टू आर, और आपका जो एफ एक्स है वो क्या दिया है आपको, साइन एक्स दिया है। ठीक है, अब आप मुझे बताओ क्या 0 और पाई बाय टू इक्वल होता है कि सर नहीं होता है? अगर ये इक्वल नहीं है तो आपके पास एफ जीरो की वैल्यू जो है वो निकालो। सर एफ जीरो की वैल्यू का मतलब इस एक्स की जगह 0 पुट करो, तो यहाँ साइन की भी 0 जगह हो जाएगी। ठीक है सर, साइन 0 कितना होता है सर, 0, और एफ पाई बाय टू पुट करो। अब आप कहोगे sir f pi by two मतलब क्या हुआ? सर पाई बाय टू यहाँ पुट करनी है आपको साइन के अंदर, ये होता है 1। अब आप क्लियरली देख पा रहे हो f zero is not equals to f pi by two. अगर ये दोनों इक्वल नहीं है, क्या कहा मैंने, अगर ये दोनों इक्वल नहीं है सो मैं यहाँ पे कह सकता हूं f is not 1 1। बताओ ये चीज क्लियर हो गई है सबको अच्छे से? ठीक है, फिर मैं जी पर चलूंगा नेक्स्ट स्लाइड में। ठीक है, यहां तक कोई डाउट नहीं है, वीडियो पॉज करके एक बार कॉपी जरूर कर लेना। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं अब हम जी के लिए। ठीक है, तो जी का फंक्शन आपको दिया है 0 से pi by two to R given by g x equals to cos x. ठीक है सर, अब वही चीज फॉर 1 1, फॉर 1 1। सर मैं फॉर 1 1 के लिए क्या करूंगा कि पहले तो ये देखो x is not equals to y है क्या? हाँ सर ऐसा है तो सही कि सर 0 जो है वो नॉट इक्वल होता है पाई बाय टू के, इसका मतलब f x is not equals to f y निकलना चाहिए। तो निकालो पहले एफ जीरो निकालो, ओ सॉरी जी जीरो, ये हम जी की बात कर रहे हैं ना, सर जी ज़ीरो का मतलब क्या है, यहाँ देखो अगर यहाँ पे जी की वैल्यू एक्स है तो कॉस में एक्स पुट हो गया फंक्शन, वहीं अगर मैं जी की वैल्यू जीरो पुट कर देता हूँ तो फंक्शन में क्या पुट हो जाएगा सर, फंक्शन में जीरो पुट हो जाएगा। कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होगी सर, वन। अब पुट करो g pi by two, sir g pi by two का मतलब कॉस में पाई बाय टू, तो कॉस नाइन्टी कितना होता है सर, जीरो। क्लियरली आप यहाँ देख पा रहे हो क्या सर कि जो जी जीरो है is not equals to g pi by, और जब ये इक्वल ना हो सो आप कह सकते हो g is not one one. यहाँ पर भी क्या निकल के आया है, नॉट वन वन निकल के आया। जैसे कि यहाँ निकला था ना नॉट वन वन, उसी तरह यहाँ भी निकल गया नॉट वन वन। एक बार वीडियो पॉज करके जरूर देख लेना, अच्छे से कॉपी कर लेना इसको। अब क्या करने को कह रहा है, लेकिन f plus g is not one one ये भी प्रूफ करना है। ठीक है सर करो। अगर मैं f प्लस जी लेता हूं, ठीक है, और फंक्शन मेरे पास फिलहाल के लिए अगर मैं जीरो लेता हूं, क्या ले रहा हूं, जीरो, तो उस कंडीशन के अंदर आप क्या कहेंगे, ऐसे कहेंगे इसको, ऐसे देखो f प्लस जी अगर मैं जीरो लेता हूं, इसका मतलब मैं साइन को जीरो ले रहा हूं और कॉस को जीरो ले रहा हूं। अब आप कहोगे सर साइन जीरो और कॉस जीरो कितना होता है, सर बेटा साइन जीरो और कॉस जीरो की वैल्यू कितनी हो जाती है मेरे पास, साइन जीरो की जीरो और इसकी वन यानी कि वन हो गई। फिर मैं इसी चीज को क्या करूंगा, पाई बाय टू के बेस पे लूंगा। पाई बाय टू के बेस में sir sine pi by two लेंगे हम पहले, फिर हम कॉस पाई बाय टू लेंगे। Sine pi by two one होता है, इस बार ये जीरो होता है, इस बार ये वन हो गया। अब आप यहाँ क्या देख पा रहे हो क्लियरली, हम ये देख पा रहे हैं कि सर यहाँ पे f g f plus जी जीरो और f plus g pi by two दोनों की इमेजेस वन आ रही है। कुछ याद आया आपको कंसेप्ट? जब दोनों की इमेजेस वन आती है आपके पास, सेम इमेजेस क्या आ रही है आपके पास, same images, but zero is not equals to pi by two, then क्या कह सकते हैं हम, f plus g is not one one. मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया इसमें? बिल्कुल अच्छे से आ गया है वन वन का, ऑन टू का, रिफ्लेक्सिव का, ट्रांजिटिव का, सिमेट्रिक का, इक्विवेलेंस का। अगर इन सब के आपको एक्चुअल के अंदर फाइनल टच देना है, सारे कंसेप्ट को दिमाग में एक्यूरेट करना है, तो मिसलेनियस एग्जांपल्स और मिसलेनियस एक्सरसाइज क्वेश्चंस बिल्कुल भी मत छोड़ के जाना, इससे आपका सारा कंसेप्ट को एक स्ट्रेंथ मिलेगा। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि सारे एग्जाम्पल करो, सारी एक्सरसाइजेस करो, मिसलेनियस भी करो, उसके बाद आपके पास टाइम बचता है तो आप अदर बुक्स की तरफ बढ़ो, लेकिन कम से कम पहले एनसीईआरटी को अच्छे से क्लियर करो, सारे कंसेप्ट दिमाग में सेट करो। क्लियर है? एग्जाम्पल नंबर 26 कंप्लीट हो गया है। किसी भी स्टूडेंट को डाउट लगे कमेंट सेक्शन बताइएगा, उसको रिजॉल्व करेंगे। और वीडियो पसंद आया तो प्लीज यार लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.